हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। पिछले क्लास में हमने परामर्शदाता के कार्यों के बारे में पढ़ा था। आज की क्लास में हम बात करेंगे परामर्शदाता की विशेषताओं के बारे में। परामर्शदाता को अनेक कार्य करने पड़ते हैं। रॉयबर के अनुसार अनेक विद्वानों द्वारा परामर्शदाताओं की विभिन्न विशेषताएं बताई गई हैं। रॉयबर ने विभिन्न मनोवैज्ञानिकों द्वारा बताई गई विशेषताओं को सम्मिलित कर उन्हें निम्नलिखित सात वर्गों में विभाजित किया है। कौन-कौन सात वर्ग? नेतृत्व, जीवन दर्शन, पारस्परिक संबंध, शैक्षिक पृष्ठभूमि तथा शैक्षिक योग्यता, स्वास्थ्य और बाह्य व्यक्तित्व, व्यक्तिगत समायोजन, वृत्ति के वृत्ति के प्रति समर्पित होना। पहला है नेतृत्व। परामर्शदाता के अंदर दूसरे व्यक्तियों को प्रभावित करने तथा नेतृत्व करने की योग्यता का होना जरूरी है। उसके अंदर अन्य व्यक्तियों की सहायता करना तथा सहयोग करने की भावना होनी चाहिए। रॉयबर ने बताया है कि परामर्शदाता के अंदर ऐसा व्यक्तित्व होना चाहिए ताकि वो दूसरों को प्रभावित कर सके, ठीक है, और उसमें परामर्शदाता में सहायता करने वाला गुण भी होना चाहिए, ठीक है, सहयोग करने वाली भावना होनी चाहिए, तभी तो जो प्रार्थी है वो अपनी समस्या को सहज रूप से परामर्शदाता को बता सकेगा, ठीक है, भय का अनुभव नहीं करेगा वो, ठीक है। नेक्स्ट है जीवन दर्शन। परामर्शदाता में स्वास्थ्य जीवन दर्शन, नागरिकता का भाव समावेश तथा मूल्य व्यवस्था, उत्तम आचरण, रुचियां एवं सौंदर्य बोध तथा मानव प्रकृति की आस्था होनी चाहिए। तो परामर्शदाता में स्वास्थ्य जीवन दर्शन, नागरिकता का भाव, ठीक है, मूल व्यवस्था, उत्तम आचरण होना चाहिए, रुचियां होनी चाहिए, सौंदर्य बोध तथा मानव प्रकृति में आस्था होनी चाहिए। तो सब क्वालिटीज़ के बारे में बताया जा रहा है कि परामर्शदाता के पास में केवल एक क्वालिटीज़ नहीं होती कि वो परामर्श दे, उसके पास अन्य भी उसके पास अन्य भी बहुत सारी क्वालिटीज़ होती हैं। नेक्स्ट है पारस्परिक संबंध। परामर्शदाता में अच्छे पारस्परिक संबंधों को विकसित करने के लिए उसके अंदर निम्न गुणों का होना आवश्यक है। अपनी विचारधारा की अपेक्षा दूसरों के दृष्टिकोण के प्रति सहिष्णुता रखना, ठीक है, दूसरों की आवश्यकताओं का ध्यान रखे, ठीक है, सामाजिक संवेदनशीलता, ईमानदारी, निष्ठा, व्यक्तियों से मिलने जुलने की योग्यता, व्यक्तियों में रुचि रखना, धैर्य, पारस्परिक संबंधों में सौहार्द इत्यादि। पारस्परिक संबंध निकट के होने चाहिए, ठीक है। परामर्शदाता में अच्छे पारस्परिक संबंध को विकसित करने के लिए उसके अंदर भी कई गुणों का होना आवश्यक है। कौन-कौन से? अपनी विचारधारा की अपेक्षा दूसरों के दृष्टिकोण के प्रति सहिष्णुता रखे, दूसरों की आवश्यकताओं का ध्यान रखे, व्यक्तियों को समझे, उनको स्वीकार करे, व्यक्तियों के अपने पर ध्यान रखे, सामाजिक संवेदनशीलता हो उसके अंदर, ईमानदारी हो, ठीक है, निष्ठा हो, व्यक्तियों से मिलने जुलने की योग्यता हो। अगर ये सब गुण उसके अंदर हैं तो पारस्परिक संबंध अच्छा विकसित कर सकता है। नेक्स्ट है शैक्षिक पृष्ठभूमि तथा शैक्षिक योग्यता। परामर्शदाता में बुद्धि उच्च परिष्कृत, सामाजिक अभिरुचियां, कार्य क्षमता, अभिक्षमताओं के प्रति झुकाव, तथ्यों का आदर, सामाजिक संस्कृति, व्यवहारिक निर्णय, सामान्य बुद्धि गुण का होना अति आवश्यक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? स्वास्थ्य और बाह्य व्यक्तित्व।
परामर्शदाता के स्वास्थ्य के माध्यम उसके बाह्य व्यक्तित्व का पता लगाया जा सकता है। ठीक है, परामर्शदाता के स्वास्थ्य के माध्यम से उसका जो बाह्य व्यक्तित्व है उसका पता लगाया जा सकता है। परामर्शदाता स्वस्थ, मृदुभाषी, बाह्य आकर्षक, रूपरेखा, स्वच्छता, इसके अतिरिक्त उसका व्यवहार ऐसा नहीं होना चाहिए जिससे अन्य दूसरे व्यक्ति हंसी उड़ाएं। मतलब व्यक्तित्व कैसा हो? व्यक्तित्व ऐसा होना चाहिए जिसे दूसरे देखकर प्रभावित हो। परामर्शदाता स्वस्थ होना चाहिए, मृदुभाषी होना चाहिए, बाह्य आकर्षक होना चाहिए, स्वच्छता हो उसके अंदर, ठीक है, मतलब उसका व्यवहार ऐसा ना हो कि दूसरे उसका हंसी उड़ाएं। तो कोई भी प्रार्थी अपनी समस्या को लेकर परामर्शदाता के पास नहीं जाएगा। ठीक है, तो व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए? अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट है व्यक्तिगत समायोजन, अनुकूलन क्षमता के महत्व का भाव, स्वयं की कमियों की जानकारी, नमनीयता, आमोद प्रमोद, पूर्वानुभवों से लाभ उठाने की योग्यता, आत्मविश्वास, स्वयं की समस्याओं के निराकरण हेतु विवेक युक्त दर्शन एवं स्वयं के बारे में ज्ञान। यदि कोई सेवार्थी परामर्शदाता की बात का अन्य अर्थ लगा ले तो उसे सहिष्णुता के साथ स्पष्ट करने की क्षमता होनी चाहिए। मतलब कि परामर्शदाता के पास में धैर्य की भावना का होना बहुत ज़रूरी है। धैर्य हो उसके पास में, ताकि वो बात बात पे चिढ़े नहीं। अगर प्रार्थी परामर्शदाता की बातों का अन्य अर्थ लगा ले तो भी उसको सहिष्णुता के साथ में, धैर्य के साथ में उसकी बातों को सहजता से स्वीकार करना चाहिए और उत्तर देना चाहिए। नेक्स्ट है वृत्ति के साथ समर्पित होना। रॉयबर के अनुसार एक आदर्श परामर्शदाता की विशेषताओं का यह विस्तार उस व्यक्तित्व को प्रभावित कर सकता है जो शोध कार्य हेतु तो चयनित क्षेत्र का विचार रखता है। वृत्तिक दृष्टिकोण, प्रेरणा, वृत्तिक नैतिकता के प्रति गहन भावना, भाव शिक्षा के कार्य हेतु निष्ठा व उत्साह, वृत्तिक विकास, कर्तव्य के निर्धारित समय के अलावा भी कार्य करने की इच्छा इच्छा निर्देशन कार्य में रुचि लेना तथा परामर्शदाता को सहायता प्रदान करने के संबंध के रूप में कार्य करना। तो आज क्लास में हमने क्या पढ़ा? रॉयबर के अनुसार जो परामर्शदाता की परामर्शदाता की विशेषताएं थी उसको सात वर्गों में विभक्त किया गया था, उनके बारे में आज क्लास में हमने पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम परामर्शदाता तथा परामर्शी के बीच संबंध के बारे में पढ़ेंगे। बीएड एंड सीटेट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। PDF के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।